Hello friend, आज की इस video में हम देखेंगे कि phone reset करने के बाद आप अपने फ़ोन का कंप्लीट data वापस कैसे ला सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे गैलरी का फ़ोटो वीडियो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ भी नहीं बचा है यहाँ पर, और यहाँ पर पुराने एप्लीकेशन भी फ़ोन के डिलीट हो चुके हैं। तो दोस्त किस तरह से वापस लाएंगे वो सब कुछ आज की इस video में दिखाएंगे, और आपका यदि डॉक्यूमेंट भी था तो उसको वापस कैसे लाएंगे, सब कुछ आपको वापस ला पाएंगे यदि आप इस video के बताए हुए स्टेप को फॉलो करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका काम हो जाएगा। तो चलिए आपका टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, दिखाते हैं करना क्या होता है। तो दोस्तों इसके लिए सिंपल सबसे पहले तो क्या करना, पहले हम फोटो videos के लिए दिखाएंगे, उसके बाद हम एप्लीकेशन के लिए दिखाएंगे, उसके बाद हम डॉक्यूमेंट के लिए दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले तो फोटो और वीडियो के लिए आपके फ़ोन में तो होना चाहिए एक एप्लीकेशन गूगल photos. अब दोस्त गूगल photos यहाँ पर आप ओपन करेंगे तो देख सकते हैं सबसे पहले तो आपको ऐसा इंटरफेस आएगा, कुछ भी यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। अब यहाँ पर बस एक काम करना है आपको, यहाँ पर वो यहाँ पर वो मेल आईडी डाल दीजिए जो मेल आईडी आपके phone reset करने से पहले डली हुई थी, ठीक है ना। बस उस मेल आईडी को यहाँ पे डालना है। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर साइन इन का ऑप्शन आ जाएगा, साइन इन का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर इस तरह से कर लेंगे क्लिक, गूगल photos आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं या इस तरह से लोडिंग लेगा और आपको अपनी वही मेल आईडी डालने के लिए ऑप्शन आ जाता है जो आपका रीसेट करने से पहले आपने डाल रखा, तो वही मेल आईडी यहाँ पे डालना होता है। तो चलिए मैं डाल देता हूँ और दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप क्या करना है। दोस्त यदि आप अपना मेल आईडी ही भूल गए हैं रीसेट से पहले जो मेल आईडी डली हुई थी आपके गूगल photos में आपके फ़ोन में, तो दोस्त आप क्या करेंगे उसके लिए आप फॉरगेट ईमेल कैसे करते हैं, तो दोस्त इसके लिए मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर दे दिया है, लिंक दे दिया है, तो आप चेकआउट कर लीजिएगा। यदि आप मेल आईडी भूल जाते हैं बहुत आसानी से आप केवल अपने नाम या अपने नंबर से पता कर लेंगे अपनी मेल आईडी भी। यहाँ पर आप मेल आईडी जैसे पता कर लेंगे, उसके बाद आएंगे तो यहाँ पर डालेंगे तो नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आता है पासवर्ड डालने का ऑप्शन। अब दोस्तों होता है कई बार कि आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं, तो कैसे पासवर्ड फॉरगेट करते हैं उसके लिए भी आपको डिस्क्रिप्शन में सेकंड नंबर वीडियो का लिंक मिल जाएगा, देख लीजिएगा। पासवर्ड भी पता कर लेंगे बहुत आसानी से, मैंने बहुत अच्छे तरीके से बताया है, बहुत आसानी से आप पता कर लेंगे यदि भूल जाते हैं तो, ठीक है। तो चलिए पासवर्ड भी मैं डाल लेता हूँ, आप भी पता करके डाल लीजिएगा यदि भूल जाते हैं तो। तो फ्रेंड यहाँ पर हमने पासवर्ड भी डाल दिया है, यहाँ पर देख सकते हैं हमने पासवर्ड डाल दिया है। अब यहाँ पर नेक्स्ट पर करेंगे क्लिक। तो बस आप वीडियो को देखिए पूरा, बहुत आसानी से चीज़ें आपकी सब कुछ वापस आने वाले थी। आप देखते हैं तो देख सकते हैं डोंट टर्न ऑन पर यहाँ पर कर देंगे क्लिक, यहाँ पर डोंट टर्न ऑन पर करिए क्लिक। I agree Google term condition हमें एक्सेप्ट कर लेते हैं। यहाँ पर गूगल टर्म कंडीशन एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पर इंटर करने के लिए आ जाएगा इस तरह से, और एक्सेप्ट यहाँ सारे गूगल टर्म कंडीशन आप एक्सेप्ट करना पड़ेगा आपको। डोंट टर्न बैकअप यहाँ पर कर देंगे क्लिक, और यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा, यहाँ पर इसको कट कर देंगे इस तरह से। अभी यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा। अब देख सकते हैं यहाँ पे सारा लोडिंग ले लिया है और यहाँ पर दिसंबर 2023 की फ़ोटो आने लग गई हैं। अब यहाँ पर दोस्त और भी यहाँ पर आपको दिखा दें 2022 की फ़ोटो आ गई हैं, 2021 की फ़ोटो आ गई हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, आप देखते रहिए, यहाँ पर देख सकते हैं 2021 2017 तक की फ़ोटो हमारी जो है यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। देख सकते हैं 2021 भी कंटिन्यू चल रहा है। तो यहाँ पर सोचिए कि 2015 से लेकर 2023 तक की सभी फ़ोटो यहाँ पर शो कर रही हैं। अब यहाँ पर और कुछ नहीं करना होता है, बस आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको इस तरह से आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर अगर आप इसे ले जाना चाहते हैं गैलरी में तो यहाँ पर देख सकते हैं थ्री डॉट है, इस पर क्लिक करेंगे और डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे। ये आराम से डाउनलोड हो जाएगा और आपकी गैलरी में चला जाएगा, जो जो फोटो आपकी इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज़ आप यहीं से आकर अपना देख सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, देख सकते हैं जिसको शेयर करना उसको शेयर भी यहीं से आकर कर सकते हैं। यहाँ पर ये फोटो है, शेयर करना है शेयर कर दीजिए, एडिट करना है एडिट कर दीजिए, और डाउनलोड करना डाउनलोड यहाँ से करके अपने गैलरी में ले जा सकते हैं। अगर आप एक साथ सबको ले जाना चाहते हैं तो बस इनको सबको सेलेक्ट कर लीजिए, और कैसे ले जाना है वो यदि आप जानना चाहते हैं तो comment कर दीजिएगा, वीडियो बाकी लंबा हो रहा है, ठीक है ना। तो दोस्त इस तरह से आप जो है अपनी पुरानी मेल आईडी डालते हैं तो यहाँ पर आ जाता है, लेकिन ये आता कैसे है और यदि आपका नहीं आ रहा तो क्यों नहीं आ रहा है, ये चीज़ मैं अभी आपको दिखाता हूँ क्यों नहीं आ रहा है, पहले आप ये जान लीजिए। तो दोस्त यदि आपने रीसेट करने से पहले, phone reset करने से पहले यदि आपने इसी मेल आईडी में यानी कि आपके गूगल photos में तो ऑटोमेटिक बैकअप ऑन रहा होगा तो ये सब कुछ आ जाएगा आपकी पुरानी फ़ोटो वीडियो। यदि नहीं आ रहा तो यदि आपने अपना बैकअप बनाया रहा होगा इसी मेल आईडी में गूगल photos में तो फिर आपको मिलता है। जैसे कि यहाँ पे बैकअप इज़ ऑफ है तो इसको क्या करना होता है, फोटो सेटिंग में यहाँ पर नीचे मिलती है, फोटो सेटिंग में आपको जाना होता है, बैकअप के ऑप्शन में जाना होता है, इसे ऑन करना होता है। और यहाँ पर दोस्त देख सकते हैं इस तरह से ऑप्शन मिल जाता है आपको। तो यदि आप बैकअप ऑन कर देते हैं तो आपके यहाँ पर जैसे मेरा ग्यारह जी बी बैकअप बना हुआ है, ठीक है ना। तो जब भी आप कोई नई फ़ोटो वीडियो बनाते हैं या क्लिक करते हैं तो अपने आप बैकअप बनाने लगता है आपका गूगल photos, ठीक है ना, अपने आप बैकअप बना लेता है इस तरह से। जैसे कि बैकअप देख सकते हैं बनाने लग गया है, इस तरह से ये बैकअप बनाने लग जाता है अपने आप और आपका सारा जो है बैकअप बना के रखता है इस यहाँ पर, ठीक है ना। जो भी नया फोटो वीडियो आपके मोबाइल में होगा उसको बना लेगा बैकअप। तो यदि आपने कर रखा होगा बैकअप ऑन तो बहुत अच्छी बात है, आपको सब मिल जाएगा। नहीं कर रखा होगा तो फिर दोस्त आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ करना होता है। यदि आप सीखना चाहते हैं कि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन कैसे यूज़ करते हैं और उनसे कैसे रिकवर करते हैं, यदि आपने बैकअप नहीं बनाया था तो comment करिएगा, तो उस पर डेडिकेटेड वीडियो एक लॉन्ग वीडियो बना दूंगा जिससे आप बहुत आसानी से चीज़ें कर पाएंगे, ठीक है। तो दोस्त इस तरह से यहाँ पर आपको मैंने दिखाया कि यदि आपने बैकअप बनाया था, ऑटोमेटिक बैकअप चालू था आपके फ़ोन में तो सब कुछ मिल जाएगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। और गैलरी में कैसे ले जाना है, एक साथ कैसे ले जाना है, सब कुछ मैंने आपको दिखाया। आप चलिए दिखाते हैं डॉक्यूमेंट के लिए क्या करेंगे। डॉक्यूमेंट के लिए भी दोस्त सेम प्रोसेस है, ड्राइव ओपन करना होता है, ड्राइव ओपन करेंगे और यहाँ पर भी वही मेल आईडी डालेंगे, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर भी वही मेल आईडी डालेंगे जो मेल आईडी आप रीसेट से पहले फ़ोन पर डाल रखे थे। तो यहाँ पर भी दोस्त यदि आपने बैकअप बना रहा होगा तो आपको सब कुछ मिल जाएगा, और नहीं बनाया तो फिर आपको भी यहाँ पर नहीं मिलेगा। और इसके लिए भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होता है, क्योंकि दोस्त आपका जो भी डाटा एक बार फ़ोन में क्लिक कर देते हो ना, वो ऑनलाइन सर्वर में सेव रहता है, ठीक है ना, कहीं पे डिलीट नहीं होता है। बस उसे वापस लाने के लिए कुछ ना कुछ थर्ड पार्टी एप्लीकेशन या टूल्स की ज़रूरत होती है। कुछ पेड होते हैं, कुछ नॉन पेड होते हैं। यदि आप इनके बारे में जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो हमें comment करिएगा। बाकी आज के वीडियो फुल डेडिकेटेड है कि यहाँ पर आप किस तरह से अपने बिना किसी तरह से चार्ज दिए या फिर किसी टूल का यूज़ किए, किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ किए, आप अपने थ्रू ही कैसे ला सकते हो वापस यदि आपने बैकअप बनाया था। और यदि फिर बैकअप नहीं बनाया था और ऑटोमेटिक बैकअप चालू था आपके फ़ोन में, मान लीजिए गूगल ड्राइव या गूगल photos में, तो आपको सब कुछ यहाँ पे मिल जाता है। आप बस इन पर क्लिक करके यहाँ से ले जा सकते हैं अपनी गैलरी में। देख सकते हैं मैनेज का ऑप्शन है, डाउनलोड का ऑप्शन है, सब कुछ ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं, शेयर का ऑप्शन है, तो कुछ भी यहाँ पर आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्त दोनों जगह से मैंने आपको दिखा दिया है। बाकी आपको बता दें कि phone reset करने से पहले आपको क्या करना होता है। रीसेट करने से पहले दोस्त आपको सेटिंग में जाना होता है और अकाउंट एंड बैकअप का ऑप्शन मिल जाता है। देख सकते हैं अकाउंट एंड बैकअप का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप जो है यहाँ पर बैकअप गूगल ड्राइव का ऑप्शन मिलता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर बैकअप, जैसे मैंने आपको बताया गूगल ड्राइव में सब तभी मिलेगा जब आपने यहाँ से बैकअप बनाया होगा। तो बैकअप डाटा पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर दोस्त देख सकते हैं वो मेल आईडी डालनी होती है जिस पर आपको बैकअप बनाना है। और यहाँ पर देख सकते हैं बैकअप नाउ पर क्लिक करेंगे तो आपकी application, photo, video, SMS, call history, device setting and Google account data आपका कंप्लीट बैकअप बन जाता है इस मेल आईडी में, ठीक है। फिर आप गूगल ड्राइव में जाकर देखेंगे सब कुछ आपको मिल जाता है। इसी तरह से यदि आपने बैकअप बनाया होगा रीसेट से पहले तो मिलेगा, नहीं बना होगा तो नहीं मिलेगा, दोनों जगह नहीं मिलेगा। तो दोस्त ये तो था, ठीक है ना। आप बिना थर्ड पार्टी यूज़ किए गूगल के एप्लीकेशन के थ्रू ही वापस कैसे ला सकते हैं बिना किसी तरह से फ्रॉड हुई है, आपका डाटा चोरी हुई है, ठीक है ना। लेकिन यदि आप चाहते हैं कोई third party original genuine third party आप जानना चाहते हैं, टूल्स पेड टूल जानना चाहते हैं तो आप comment करिएगा। अब आपको बता दें एप्लीकेशन कैसे लाएंगे। तो दोस्त आपको यदि एप्लीकेशन भूल जाता है कौन कौन सा एप्लीकेशन हमने रखा था, हमारी सारी एप्लीकेशन वापस चाहिए, तो उसके लिए सिंपल क्या करना है, प्ले स्टोर ओपन करिए। प्ले स्टोर ओपन कर कर आप यहाँ पर जाएंगे, वही मेल आईडी डालेंगे जो मेल आईडी आपकी रीसेट से पहले डली हुई थी, ठीक है ना। यहाँ पर क्योंकि आपका पूरा फ़ोन एक मेल आईडी से ही चल रहा होता है। यहाँ पर मैनेज ऐप एंड डिवाइस के ऑप्शन में जाएंगे और मैनेज के ऑप्शन में जाएंगे यहाँ पर, और यहाँ पर मैनेज के ऑप्शन आने के बाद इंस्टॉल्ड है तो ये आपके फ़ोन में जितने इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन वो है, लेकिन यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और नॉट इंस्टॉल्ड, यानी आप जो पहले यूज़ कर चुके हो या फिर आपके फ़ोन में इंस्टॉल्ड थे और अभी जब सो हट गए हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वो सारे एप्लीकेशन आ जाते हैं। इनको ले जाना चाहते हैं यहाँ पर क्लिक करिए और डाउनलोड पर कर दीजिए क्लिक, तो डाउनलोड हो जाएगा। अदरवाइज डिलीट पर क्लिक करेंगे तो डिलीट भी हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप आकर पता कर सकते हैं, ठीक है ना। मैंने आपको दिखाया किस तरह से एप्लीकेशन भी वापस ले जा सकते हैं बहुत आसानी से। तो इस तरह से दोस्त अपना कंप्लीट डाटा वापस ले जा सकते हैं। दोस्त इस तरह से आप कंप्लीट डाटा अपना वापस ला सकते हैं रीसेट करने के बाद। और बैकअप कैसे बनाना वो चीज़ मैंने दिखा ही दिया है, सेटिंग में जाकर किस तरह से आपको अकाउंट एंड बैकअप का ऑप्शन में जाकर अपना बैकअप क्रिएट करना होता है। आई होप आपको वीडियो से हेल्प मिला होगा। हेल्प मिलता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए ऐसे कंटेंट लाते रहते हैं। धन्यवाद।